नमस्ते फ्रेंड्स, T D S से रिलेटेड और एक वीडियो में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं इनकम टैक्स एक्ट के section one ninety four K के बारे में। इस section one ninety four K के अंतर्गत म्यूचुअल फंड्स पर जो dividend का पेमेंट किया जाता है उसमें से T D S काटा जाता है। तो इसी सेक्शन के विषय में यह हम बात करेंगे। तो इस सेक्शन के अंतर्गत रेसिडेंट व्यक्तियों को मिलने वाले dividend income से T D S काटा जाएगा। जो भी व्यक्ति dividend का पेमेंट करेगा वो व्यक्ति dividend का पेमेंट करते समय उसमें से T D S काटेगा। इस सेक्शन के अंतर्गत स्पेसिफाइड यूनिट्स पर जो dividend का पेमेंट किया जाएगा उसमें से T D S काटा जाएगा। जैसे कि सेक्शन टेन के क्लॉज तेईस डी के अंतर्गत जो स्पेसिफाइड म्यूचुअल फंड्स के यूनिट बताए गए हैं वो स्पेसिफाइड अंडरटेकिंग के एडमिनिस्ट्रेटर द्वारा जो यूनिट्स जारी किए जाते हैं वो, और स्पेसिफाइड कंपनियों के जो यूनिट्स होते हैं वो, उस पर जो dividend का पेमेंट किया जाएगा उसमें से T D S काटा जाएगा। जिस समय dividend का एक्चुअल पेमेंट किया जाएगा या dividend की इनकम पेई के अकाउंट में क्रेडिट की जाएगी उस समय इस सेक्शन के अंतर्गत T D S काटना होगा, उसके बाद dividend का पेमेंट करना होगा। अब बात करते हैं कि म्यूचुअल फंड्स के dividend पे T D S कब काटा जाएगा और कब नहीं काटा जाएगा। यदि साल भर में किसी व्यक्ति को पाँच हज़ार रुपये से कम dividend पे किया जाता है तो ऐसे में कोई T D S नहीं काटा जाएगा। और यदि साल भर में किसी व्यक्ति को पाँच हज़ार रुपये से ज़्यादा म्यूचुअल फंड्स पर dividend का पेमेंट किया जाएगा तो इस सेक्शन के अंतर्गत T D S काटा जाएगा। और यदि कोई व्यक्ति म्यूचुअल फंड्स को रिडीम करता है तो ऐसे में उससे जो कैपिटल गेन होगा उस पर T D S इस सेक्शन के अंतर्गत नहीं काटा जाएगा। इस सेक्शन के अंतर्गत केवल म्यूचुअल फंड्स के यूनिट्स पर जो dividend का पेमेंट किया जाता है उसमें से T D S काटा जाएगा। इस सेक्शन के अंतर्गत म्यूचुअल फंड्स के dividend से जो T D S काटा जाएगा उसका रेट होगा दस परसेंट। तो यदि साल भर में किसी व्यक्ति को पाँच हज़ार रुपये से ज़्यादा म्यूचुअल फंड्स पर dividend का पेमेंट किया जाता है तो उसमें से दस परसेंट के रेट से T D S काटा जाएगा। और यदि उस पे का पैन नंबर अवेलेबल नहीं होगा तो ऐसे में बीस परसेंट के रेट से T D S इस सेक्शन के अंतर्गत काटा जाएगा। तो आशा करता हूँ इस वीडियो की जानकारी आपको यूज़फुल लगी हो। यदि इस वीडियो की जानकारी आपको यूज़फुल लगी है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।